दोस्तों किरकेट एक जेंटलमेन गेम है पर साथ ही ये बहुत ही खुबसूरत और इमोशन से भरा हुआ खेल है इसलिए आज की इस वीडियो में हम किरकेट जगत के कुछ खुबसूरत और इमोशनल मुमेंट्स को देखेंगे इसलिए वीडियो में अंतक हमारे साथ बने रह जल्दी से वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें तो देर ना करते वे वीडियो शुरू करते हैं नमर आठ ये बहतरी नजारा कोई कैसे भूल सकता है साल 2011 में इंडिया और शिलंका के बीच वल्ड कप के फाइनल मुकाबले में इंडिया जीत से सिफ 21 रन दूर था और क्रीच पे धोनी और युवराज सिंग मौजूद थे तभी अपनी टीम को जीते वे देख सारी ओडियंस बंदे मातरम गीद गाने लगी उस समय मैदान पर 40,000 लोग मौजूद थे अब जरा आप ही सोचिए जब 40,000 लोग एक साथ बंदे मातरम गार है होंगे तो वहां का नजारा कैसा होगा वैसे इस बात का अंदाजा आप इससे भी लगा सकते हैं कि जब एक इंटरव्यू में धूनी से पूछा गया कि मैदान पर आपका सबसे यादगारपल कौन सा है तो उन्होंने ये जवाब दिया नमर साथ ये दरिश्य साल 2015 के वर्ल्ड कप सेमी फाइनल की है जब न्यूजिलेंड और सौफ अफरीका के बीच मुकावला हो रहा था जिसमें न्यूजिलेंड की टीम ये मुकावला जीच जाती है और सौफ अफरीका टीम के सभी खिलाडी काफी इमोशनल हो जाते है ये वाक्या 2014 का है जब लॉड्स में हो रहे MCC 11 और Rest of World के बीच एक मुकावले में युवराज 126 रन बना के खेल रहे थे तभी उनके सामने बॉलिंग करने किरकेट के भगवान सचिन तेंदूल कर आते हैं जिसको देखकर युवराज सिंग काफी उतसाहित हो गए और वो सचिन के पाउं छूने लगे वैसे युवराज सिंग ने सचिन के इसो भर में एक बॉल पर छक्का भी लगाया पर वो सचिन की अगली बॉल पर आउट भी हो गए नमर पांच दोस्तो अपने लगभग सभी खेल में खिलाडियों के जर्सी के पीछे उनका नाम लिखा देखा होगा पर इंडियन क्रिकेट टीम ने वाइजएग में न्यूजिलेंड के खिलाफ एक ODI मैच में टीम के सभी खिलाडियों ने अपनी मा का नाम अपनी जर्सी के पीछे लिखवाया था जिसको देखकर सभी के दिलों में एक अलग ही इज़त बन गई वैसे IPL 2022 में लखनाव सूपर जाइंट्स ने भी कुछ ऐसा ही किया था दोस्तो धोनी का नाम लेते ही हमारे दिमाग में 2007 और 2011 वर्ल्ड कप की तस्वीर बनने लगती है पर सोचिए जिस धोनी को लेके हमारे दिल में इतनी इज़त है तो यंग क्रिकेटर्स के लिए तो वो किसी भगवान से कम नहीं होंगे ऐसा ही एक नजारा देखने को मिला जब IPL 2022 में चेन्नेई और राज्थान के बीच एक मैच के दोरान सभी खिलाडी धोनी से बात कर रहे थे तभी यशशबी जैसबाल वहां आते हैं और धोनी से पंच हैंडशेक करने के बाद उनके सामने हाँ जोड लेते हैं जैसे हम और आप अपने भगवान या गुरू के आगे जोडते हैं वैसे बाद में धोनी ने अपनी साइन कीवी जर्सी भी उनको गिफ्ट की दोस्तो श्टीव स्मिथ बेशक एक बहतरीन बल्ले बाज हैं क्योंकि उनके नाम पर काफी बड़े बड़े रिकार्ड्स हैं पर जितना वो अपने बल्ले बाजी के लिए मशूर हैं पर उससे जादा वो बॉल टेंपरिंग की घटना को लेके बदनाम भी हैं तब ही तो अपने एक साल के बैन खतम करके लोटने के बाद स्मिथ ओवल में इंडिया के साथ मैच खेल रहे थे थर्ड मैन पर फिल्डिंग के दौरान उनके पीछे की ओडियंस उनको चीटर चीटर कहके चिढ़ाने लगी जिसके बाद विराट कोली सामने आए उन्होंने आउडियंस से उनको चीटर कहने की वज़ाए उनको चीर करने को कहा जिसके बाद स्मिथ का रियक्शन कुछ इस परकार था नमर दो दोस्तो जब भी कोई क्रिकेटर अपना आखरी मैच खेल के जा रहा होता है तब मैदान पर एक अलग ही महौल बन जाता है क्योंकि वो खिलाडी काफी साल किसी टीम के लिए खेलते हैं तो इमोशनल होना तो लाजमी है पर जब क्रिकेट के भगबान सचिन तेंदुलकर की बात हो तो क्या ही बात है 24 साल इंटरनेशनल क्रिकेट खेलने वाले सचिन जब अपने आखरी टेस्ट मैच में बैटिंग करने उतरे तो सभी खिलाडी और दर्शकों ने उनका कुछ इस तरीके से स्वागत किया और जब मैच खतम होने के बाद वो श्टेडियम से वापस जा रहे थे तो इस तरीके से प्लेयर्स ने उनका सम्मान किया जो कि किसी भी खिलाडी के लिए एक खुबसूरत ना जा रहा था साल 2018 में एक ऐसी घटना सामने आई जिसने पूरे किर्केट जगत को शर्मशार कर दिया जी हां कुछ ऑस्टेलियन प्लेयर्स पर साउथ अफरिका के खिलाब टेस्ट मैच में बॉल टेंपरिंग का आरोप लगा वैसे अच्छी बात ये रही कि सभी दोशी खिलाडियों ने ये बात अराम से कबूल भी कर लिया और इससे मिलने वाली सजा के लिए वो तैयार भी थे पर किर्केट प्रेमियों को सबसे ज़्यादा दुख तब हुआ जब इस घटना में स्टीब स्मित का भी नाम सामने आया जिसके बाद ऑस्टेलियन किर्केट बोर्ड ने स्मित पर एक साल का बैन लगा दिया पर जब बैन की ख़वर के बाद स्मित का इंटर्वी हुआ तो वो इंटर्व्यू के दौरान फूट फूट का रोने लगे जो कि आप इस वीडियो में साफ देख सकते हैं तो दोस्तो ये थी किर्केट जगत में हुए कुछ ब्यूटिफुल और इमोशनल मॉमेंट्स उमीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी जिसके लिए एक लाइक तो बनता है और स्पोर्ट से जुड़ी ऐसी भेतरीन वीडियो के लिए राइजन इंडिये स्पोर्ट्स को सब्सक्राइब जरूर करें